Hello friends, welcome to my channel. और फ्रेंड्स, aaj ki video mein main aapko kuch aise paudhon ke bare mein bataungi जो ना सिर्फ आपके घर की सुंदरता को बढ़ाएंगे बल्कि घर में ठंडक भी पहुंचाएंगे। गर्मियां आते ही हमें ऐसे पौधों की ज़रूरत होती है, ऐसा लगता है कि कुछ ऐसे पौधे हों, ऐसे प्लांट्स हों जो घर में ठंडक पहुंचाएं। अब आने वाली गर्मियां, अब आगे आगे और भी गर्मियां बढ़ेंगी तो कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिन्हें लगाने से घर में ठंडक और फ्रेशनेस महसूस होगा। तो आज मैं आपको पांच ऐसे पौधों के बारे में बताऊंगी, ऐसे पांच पौधों की जानकारी दूंगी जिन्हें आप अपने घर में लगाएंगे तो घर में चारों तरफ ठंडक ही ठंडक पहुंचेगी। तो और ये ऐसे पौधे हैं जिन्हें आप आउटडोर ही नहीं इंडोर भी रख सकते हैं, घर के किसी भी कोने में आप इनको लगा सकते हैं और आपके घर की सुंदरता के साथ साथ आपके आसपास की हवा को भी ये शुद्ध करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है हमारा Areca palm. जी हाँ फ्रेंड्स, Areca palm एक ऐसा प्लांट्स है जो घर में ठंडक पहुंचाता है और घर की हवा को भी ये शुद्ध करता है। Areca palm एक ऐसा पौधा है जिसे आप इंडोर आउटडोर यानी घर के अंदर या घर के बाहर कहीं पर भी रखें, वहाँ पर ये अच्छे से ग्रो होता है और देखने में भी ये पौधा बहुत ही सुंदर लगता है। और एक ये ऐसा पौधा है जिससे एक ही पौधे से आप कई पौधे बना सकते हैं। इस पौधे से पौधे को आप डिवाइड कर सकते हैं, यानी डिवाइड कर कर आप कई पौधे इससे बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये पौधा ऐसा है कि अगर आप इसको धूप में भी रखोगे तो ये पौधा ख़राब नहीं होता है। बस ये जब आपको लगे कि हाँ इसकी पत्तियाँ पीली पड़ने लगी, किनारों से पीली पत्तियाँ पड़ने लगी, तो वहाँ से आप इसकी कटिंग करते रहे। समय समय पर पौधे की कटिंग बहुत ज़रूरी है। जितनी इन पौधों की कटिंग होती है उतने ही ये पौधे अच्छे से ग्रोथ करते हैं। और गर्मियों में आपको बस इनके पानी का ध्यान देना है। तो चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट प्लांट की तरफ। और फ्रेंड्स, ये है snake plant. Snake plant काफ़ी शुभ पौधा माना जाता है। कहा जाता है कि जिस घर में ये पौधा होता है वहाँ पर कभी भी हवा दूषित नहीं होती है। हवा को ये शुद्ध करने वाला पौधा है। आप इसे घर के किसी भी कोने में लगाएं, इंडोर आउटडोर कहीं पर भी रखें, अपने जहाँ पर आप सोते हो वहाँ पर लगाएं, किचन में लगाएं, सब जगह ये अच्छा पौधा अच्छे से सर्वाइव करता है। और ना ही इन पौधों को ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत होती है कि हाँ आपको समय समय पर इसको fertilizer देना है या पानी देना। अगर आप इसे पंद्रह दिन में भी पानी देते हैं तो ये पौधा ख़राब नहीं होता है। और साइडों में से ये पौधे की देखिए छोटे छोटे पौधे निकल आते हैं। आप इनके द्वारा इनको दूसरे गमले में लगा सकते हैं, यानी एक ही पौधे से आप ढेरों पौधे इसके बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, देखने में भी ये पौधा बहुत ही सुंदर लगता है। snake plant की कई वैरायटी आती हैं, सारी ही अच्छी हैं। आपको जो सा पसंद हो आप उस पौधे को अपने घर में लगा सकते हैं और ये हवा को शुद्ध करने के साथ साथ घर में ठंडक भी पहुंचाते हैं। तो आप इन पौधों को अपने घर में ज़रूर लगाएं, क्योंकि अब आगे आगे गर्मियां बहुत बढ़ने वाली हैं। तो पौधे तो घर में होने ही चाहिए। जितना पौधे आपके घर में होंगे उतनी ही गर्मियाँ कम होंगी, उतनी ही गर्मी हमको कम लगेगी। तो मेरा मानना है पेड़ों को काटने की बजाय हमें अपने घर में अपने आसपास पेड़ ज़रूर लगाने चाहिए। अगर हम अपने आसपास नहीं लगा पाते तो अपने घर में तो हमें ज़रूर लगाने चाहिए, क्योंकि ये घर की सुंदरता के साथ साथ हवा को भी शुद्ध करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने तो snake plant ये अपने बेडरूम में भी लगाया हुआ है। एक छोटे से पोट में मैंने ये पौधे को लगाया है। उसी जो भी मैंने आपको पौधा दिखाया था गमले में, उसी की कटिंग मैंने एक छोटे से पोट में लगाई है और देखिए कितनी अच्छी सी ये सर्वाइव कर रहा है। तो आप भी अपने बेडरूम, ड्राइंग रूम, किचन सब जगह इस पौधे को लगाएंगे, उतने ही ये हवा को शुद्ध और ठंडक पहुंचाएंगे। फ्रेंड्स, ये है एलोवेरा का पौधा। एलोवेरा हवा को शुद्ध और ठंडक पहुंचाने के साथ साथ स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। कहते हैं कि अगर इसके जेल को बालों पे लगाया जाए, अपने फेस पे लगाया जाए तो स्किन हमारी काफ़ी अच्छी होती है। एलोवेरा अगर आपके घर में ज़्यादा हो है, मतलब कई गमलों में एलोवेरा है, तो आप इसका जूस बना करके भी पी सकते हैं। स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। जिनके शुगर की मतलब बीमारी होती है, शुगर होता है जिनको, उनको तो एलोवेरा जूस ज़रूर पीना चाहिए। तो आप एलोवेरा को भी अपने घर में, अपने घर के गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये पौधा ऐसा है कि इसकी भी आप कटिंग आसानी से अपने घर में लगा सकते हैं। ये और इस पौधे को भी ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती, snake plant की तरह ही ये पौधा है। इस पे भी आप अगर पंद्रह दिन में पानी दोगे तो ये चलेगा, ये ख़राब नहीं होगा। बस ये है कि इसको आपको तेज़ धूप में नहीं रखना, जहाँ बिल्कुल सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं वहाँ इस पौधे को रखने से बचें, क्योंकि अगर आपने वहाँ पर रखा तो इसकी पत्तियाँ पीली पड़ने लग जाती हैं और ख़राब होने का डर रहता है। और फ्रेंड्स, ये है money plant. Money plant तो मेरे ख्याल से सभी के घरों में होगा, क्योंकि ये पौधा ऐसा है कि घर की सुंदरता में चार चांद लगाता है और देखने में बहुत ही सुंदर ये पौधा लगता है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने ये Money plant एक छोटे से गमले में लगाया हुआ है और मोस स्टिक मेरे पास थी नहीं, तो मैंने एक पाइप, बिजली का जो पाइप होता है टंकी का, उसको मैंने इसमें लगाया और उसी पर मैंने धागे की सहायता से इस बेल को चढ़ा दिया। और देखिए कितने अच्छे से ये सर्वाइव कर रही है। बस ये है कि Money plant को आपको तेज़ धूप में नहीं रखना है, ऐसी जगह रखना जहाँ पर हल्की हल्की धूप, मतलब हल्की हल्की धूप की किरणें इस पर पड़े। बस ज़्यादा तेज़ धूप में रखने से ये पौधे ख़राब होते हैं। और फ्रेंड्स, इसको तो आप कटिंग के द्वारा छोटे पोट, बड़े पोट में कहीं पर भी लगाइए, वहीं पर अच्छे से सर्वाइव ये पौधा करता है। और इन पौधों को तो आप पानी में भी लगाओगे तो उसमें भी अच्छे से पौधा चलता है। तो देखिए मैंने एक हैंगिंग पॉट में लगाया और कितने अच्छे से ये पौधा सर्वाइव कर रहा है। बस फ्रेंड्स, Money plant की एक खासियत बात यह है कि इसको डिस्टर्बेंस बिल्कुल पसंद नहीं है कि अगर आपने जहाँ इस पौधे को जहाँ पर रखा है, जहाँ पर आपने अपने Money plant का गमला रखा है, इस पौधे को वहीं पर ही रहने दें। और देखिए कितने अच्छे से आपका पौधा ग्रो करेगा। अगर आप इसे बार बार जगह इसकी चेंज करेंगे कि हाँ भी को एक दो दिन धूप में रखा है या फिर दो तीन दिन छाया में रखा, तो ये पौधा ख़राब होने लग जाता है।
पत्तियाँ इसकी पीली पड़ने लग जाती है और ये पौधा धीरे धीरे सूख जाता है। बहुत से लोगों का कहना होता है कि हमारा पौधा तो सूख गया है, हमने तो इतनी केयर करी है तो सूख क्यों गया? उसका कारण यही होता है कि आप पौधे को डिस्टर्ब करते हो। Money plant को बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें। और ये देखिए पौधा मैंने अपने घर के कोने में रखा हुआ है बाहर, और यहाँ पे इसमें जाली में से हल्की हल्की इसमें धूप पड़ती है बस। और ये पौधा देखिए कितने अच्छे से ये सर्वाइव कर रहा है और ना मैं इसकी ज़्यादा केयर करती हूँ, सब मैं जब याद आता है तब पानी दे देती हूँ दो तीन दिन में। बस ये है कि इसकी पत, गर्मियों में, खासकर गर्मियों में इसकी पत्तियों पर स्प्रे, पानी से स्प्रे करते रहें और हफ्ते में एक बार चाय या दूध को पानी में मिक्स करके इसमें डाल दें। Money plant के ऊपर तो मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आप पूरा उसकी जानकारी, Money plant की जानकारी वहाँ से ले सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं। उसमें मैंने Money plant के बारे में सारी जानकारी दी हुई है। और फ्रेंड्स ये है Rubber plant. तो देखिए Rubber plant भी बहुत ही शुभ पौधा है, घर की हवा को ये शुद्ध करता है, घर में ठंडक पहुंचाता है। तो ये पौधा मैंने अभी लिया है एक दो दिन पहले ही, और अभी इसे लगाने का भी थोड़ा सा टाइम नहीं, क्योंकि घर में थोड़ा सा काम चल रहा है। और देखिए ये पौधा भी मैं बड़े, अभी तो छोटे पॉट में, फिर इसको बड़े पॉट में मैं ट्रांसफ़र कर दूंगी। तो देखिए कितने अच्छे से ये पौधा सर्वाइव करेगा। तो फ्रेंड्स आप भी अपने घर में Rubber plant को ज़रूर ऐड करें और देखने में भी ये पौधा बहुत ही सुंदर लगता है। इसकी दो वैरायटी आती है, एक तो आती है बहुत बड़ा पे, पेड़ हो जाता है जो ज़मीन में लगते हैं, अगर आपको गमले में लगाना है तो एक छोटी वैरायटी आती है इसकी। तो मैंने छोटे वाली वैरायटी ली है जो कम ग्रोथ हो जिसकी, सिर्फ इतना कि हाँ गमले में वो चल जाए। तो फ्रेंड्स बस यहीं तक थी मेरी वीडियो। और वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को like, subscribe, share, comment करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।